नवाबों के शहर lucknow में हैं और इस वक्त खड़े हैं रूमी दरवाजे के आसपास। यहाँ पे हमारे साथ कुछ लोग जुड़ेंगे, उनसे बातचीत करेंगे। यूपी में चुनाव है, क्या माहौल है, किसको वोट देंगे, किस आधार पे वोट देंगे। शुरुआत करते हैं। सर, किसको वोट देने का प्लान है इस बारी?
अब की मैडम वोट देने का जो हम लोग के विचार है, मैं समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव को मतलब मैं दूँगा वोट, अखिलेश भैया को दूँगा।
ठीक है, एक बार सबसे जान लेती हूँ पहले सबका मत क्या है, उसके बाद मैं आपके पास आती हूँ। सर, यूपी में चुनाव है, किसको वोट देंगे?
अखिलेश यादव को हम लोग चाहते हैं, दिल से चाहते हैं। मुलायम सिंह यादव को, समाजवादी पार्टी को। और इरादा तो यही है कि जो है अखिलेश यादव को ही वोट करेंगे हम लोग।
सर आप?
जी हम लोग का यही इरादा है कि अखिलेश यादव ही जीते।
तो क्या आप सभी अखिलेश यादव को वोट देंगे? ठीक है, अखिलेश यादव ने काम किया।
अखिलेश यादव ने काम किया हर जी हर चीज़ ये जो पार्क दिख रही है खूबसूरती जो दिख रही है ये अखिलेश यादव की देन है। ये अखिलेश यादव ही ने ये सड़क बनाई इतनी खूबसूरत सड़क बनाई पत्थरों की। ये अखिलेश यादव की ये ताकि ये धमक ना पड़े और ये बिल्डिंग ये जो भूलभुलैया पुरानी इमारतें हैं ये ना गिर पाए।
लोग कहते हैं अखिलेश यादव के वक्त में बहुत ज़्यादा दंगई थी, जो कि अब खत्म हो चुकी है।
नहीं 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 दंग, दंगाई तो अभी भी है। दंगाई नहीं थी और दंगाई तो रही है अभी भी है पहले भी थी तो अभी भी है अभी ख़त्म नहीं हुई है। जी।
तो क्या हालात हैं इस वक्त यूपी में?
यूपी में हालात तो ठीक हैं ताकि जो है हमारे भाई अखिलेश साहब ने बहुत कुछ काम किया यहाँ पे है। पूरा चीज़ का सब कुछ काम किया है हाईवे बनाया सब चीज़ बनाया है हम लोग अखिलेश भाई को चाहते हैं उन्हीं को देंगे।
आप लोग सब अखिलेश भाई को चाहते हैं। देखिए सबकी ये राय मिल गई, यहाँ पे अखिलेश भाई को चाहते हैं, लेकिन अब ये जानते हैं क्यों चाहते हैं। सर, क्यों अखिलेश यादव?
अखिलेश यादव एक तो नौजवान शख्स हैं, पढ़े लिखे हैं और वे समाज के लेके चलना चाहते हैं और उन्हीं ने बहुत काम किया है उत्तर प्रदेश में। हम Yogi सरकार के मैडम आप ही बता दीजिए कि क्या काम किया है, आप बता।
सर, Yogi सरकार ने कुछ काम किया? मैं जानना चाहती हूँ उत्तर प्रदेश के लोगों से।
नाम सिर्फ चेंज किया है Yogi जी ने, सिर्फ नाम चेंज किया है। नाम चेंज करने से थोड़ी कुछ रोजगार नाम चेंज करने से मिलेगा। हाँ, हॉस्पिटल के हालात आपने लॉकडाउन में कोरोना के हालात में इतने लोग मर गए, आपने देखा ही है। आप चैनल वाली हैं तो आपको तो खुद ही मालूम होगा। तो मेन चीज़ नौजवान जो आज हमारे भाई हैं, या हिंदू हो या muslim हो, कोई भी हो, वे तो आज कितने लोग के नौकरी है, तमाम सड़कें पे पढ़ के लिख के रिक्शा चला रहे हैं, कोई सब्जी का दुकान किए हुए है, कोई कुछ कर रहा है। तो बताइए पढ़ लिख के का इसीलिए पढ़ाई लिखाई माँ बाप ने करवाया था कि मतलब।
सर, बदलाव मैं ये जानना चाहती हूँ, अखिलेश यादव की सरकार में भी मैंने जितना लोगों से जाना, उनका कहना था कि इतना बदलाव अखिलेश यादव की सरकार में भी नहीं आया। बेरोजगारी पे, महंगाई पे इतना ज़्यादा कोई काम नहीं हुआ था।
मैम ये बताइए कड़ुआ तेल कितना महंगा हो गया है, लहसुन कहाँ चला गया है, प्याज कितना महंगा है, सब्जी के बारे में बताइए कितनी महंगाई है।
है कि या नहीं है?
हाँ, महँगाई है, महँगाई एक अहम मुद्दा है। देखिए उत्तर प्रदेश में लोग कह रहे हैं महँगाई बहुत ज़्यादा है और महँगाई सिर्फ उत्तर प्रदेश में नहीं पूरे देश में, इस बात को मैं बिल्कुल भी नहीं झुटला सकती। तो सर लेकिन कुछ तो काम होंगे जो आप गिनवा सकते होंगे Yogi सरकार ने किए हों।
देखिए हमारी नज़र में कोई ऐसा काम नहीं है जो सही हुआ हो Yogi सरकार में। जी। काम हमारे अखिलेश भैया बोलते हैं, काम दिखता है और काम बोलता है, और उसका काम दिखा भी और बोला भी, क्योंकि ये रोडों का अभी जो है जहाँ जहाँ रोड खोद करके छोड़ी गई है वो रोड सालों हो गए, वो नहीं बन पाया अभी तक।
क्या काम दिखेगा दिखा अखिल
लेकिन उनकी सरकार में जो है रोडें गली गली बन गई थी। इस वक्त तो वही गली को खोद करके छोड़ दिया गया और वो ऐसी खुदा पड़ा है।
सर इसलिए तो आप ऐसा नहीं कह रहे क्योंकि देखिए यूपी में मैंने जितना देखा है धर्म जाति की राजनीति बहुत ज़्यादा।
नहीं नहीं, धर्म जाति की बात नहीं है। देखिए वो भी हिंदू है, वो भी हिंदू है, मुसलमान तो है नहीं वो, हम मुसलमान है ना।
असदुद्दीन ओवैसी आ रहे हैं, उनको क्यों नहीं वोट देंगे?
हम असदुद्दीन ओवैसी को इसलिए वोट नहीं देंगे कि हमको जो है यहाँ की सरकार बनानी है, बिगाड़नी नहीं है।
आपको लगता है उनके आने से सरकार बिगड़ जाएगी, जो हालात हैं वो बदल जाएंगे, बिगड़ जाएंगे?
हाँ बिल्कुल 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 जो है अखिलेश भैया को नुकसान पहुंच सकता है उनके आने से यहाँ पर, उनको नहीं आना चाहिए यहाँ पर, इसलिए नुकसान पहुंच सकता है कि उनके वोट कटेंगे।
क्यों ऐसा? कैसा नुकसान हो सकता है?
हमारे जैसे muslim तो वोट नहीं देंगे उनको, लेकिन बहुत सारे muslim उनको भी चाहने वाले हैं जो उसको वोट देंगे।
तो आप क्यों नहीं चाहते उनको?
जी भाई चाहते हैं, वो हमारे मुसलमान हैं, हम चाहते हैं, लेकिन हम ये नहीं चाहते हैं कि जो है उनकी वजह से जो है अखिलेश भैया का नुकसान हो।
आप क्यों नहीं चाहते? अखिलेश भैया का नुकसान हो उनकी वजह से, आप ये नहीं चाहते। अच्छा सर, क्या कहना है कि देखिए यूपी है, उत्तर प्रदेश में धर्म जाति की राजनीति बहुत ज़्यादा होती है, उसको किस तरीके से देखते हैं? आपको लगता है उस पर वोट हो, राजनीति करना ज़रूरी है?
धर्म विवाद ख़त्म होना चाहिए और भाईचारगी होना चाहिए। और हमारी ये श्रद्धा है और हमारी हमारा प्रार्थना है कि हम मुसलमानों की आवाज़ मेंबर पार्लियामेंट में पहुंचानी चाहिए।
कौन सी आवाज़ आप चाहते हैं पार्लियामेंट तक पहुंचे?
हमारे बीच हमारे muslim को भी एक मर्तबा मौका दिया जाए कि वो सांसद में मुख्यमंत्री बन के पहुँचे और उत्तर प्रदेश में एक मर्तबा ऐलान घोषणा कर दिया जाए कि मुसलमान को भी मुख्यमंत्री बनने का हक दिया जाए, अधिकार दिया जाए, उनको भी कुर्सी दी जाए।
देखिए सर, राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम भी हमारे देश के रहे हैं।
जी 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 तो मैं यही चाहता हूँ कि मैं हुकूमत से मांग करता हूँ कि एक मर्तबा मुसलमानों को भी मौका दिया जाए उस कुर्सी पे बैठने का।
अब असदुद्दीन ओवैसी आए हैं यूपी में चुनाव लड़ने के लिए।
जी जी मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ क्योंकि असदुद्दीन जो है वो हमारे मुल्क के एक मुल्क को तोड़ने में लगे हुए हैं और समाज को आपस में इत्तेहाद के बजाय वो फ़िरका परस्ती में डालने में लगे हुए हैं। मैं असदुद्दीन के ख़िलाफ़ हूँ।
क्यों खिलाफ हैं? वो तो देखिए आप ही की कम्युनिटी के हैं, आप ही की बातें उठाते हैं।
वो
सर
जी जी, उससे मकसद नहीं है, मुसलमान होना अलग है, लेकिन एक ये हिंदुस्तान है, ये यहाँ पे तमाम धार्मिक लोग रहते हैं, सबको लेके चलना ये हमारा और आपका ज़िम्मेदारी।
सही कहा, हम एक सेक्युलर देश में रहते हैं, लेकिन सर अगर मैं एक सवाल पूछूं तो आप बुरा तो नहीं मानेंगे?
जी जी नहीं।
क्यों ऐसा हमारे देश में, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान, मुसलमानों का कहना है कि उन्हें हिंदुओं से डर है, हिंदुओं का कहना है मुसलमानों से डर है, क्या ये सरकार ने पैदा किया है या फिर लोगों में एक्चुअली ये चीज़ है?
नहीं, कुरान पाक में, हमारे धार्मिक किताब में, आसमानी किताब में ये साफ साफ कहा गया है, इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। जिस कौम का भी हो, जिस कबीले का भी हो, जिस ज़ात पात का भी हो, प्रभु ईश्वर अल्लाह गॉड के नज़दीक सबसे प्यारा वो है जो उससे डरता हो, ईश्वर से डरता हो और ईश्वर की मोहब्बत में सबसे प्यार करता हो, इंसानियत को आम करता हो। इंसानियत ही धर्म है, इंसानियत ही कर्म है।
बहुत बढ़िया बात आपने बोली सर कि इंसानियत ही होनी ज़रूरी है। देखिए हम लगातार हम ये मैसेज पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं हमारे वीडियोस के माध्यम से। मथुरा भी गए, वहाँ पे भी ये दिखाया कि हिंदू मुसलमान की राजनीति पर कभी भी धर्म जाति हावी नहीं होनी चाहिए। हमेशा जब भी वोट दें ये सोच कर दें कि क्या विकास हुआ है, विकास के नाम पर वोट देने की ज़रूरत है। और लोगों से बातचीत करते रहेंगे, जानने की कोशिश करते हैं। हाँ जी सर, क्या कहना है?
मैम कहना ये है कि आज वही टीले वाली मस्जिद जो देख रहे हैं, ये अखिलेश भैया ही का देन है जो आज टीले वाली मस्जिद के ऊपर आप जाएंगी और देखेंगी तो तमाम चीज़ बना हुआ है, हर एक चीज़। ये पार्क के पास जो खड़ी हैं ये अखिलेश भाई का देन है।
अखिलेश, देखिए मैं बिल्कुल मैं डिनाई नहीं करती इस चीज़ से। देखिए मैं जो पत्रकारिता करती हूँ वो निष्पक्ष होती है, तो सवाल भी आपसे निष्पक्ष ही लूँगी। मैं ये जानना चाहती हूँ कि आप कह रहे हैं कि अखिलेश यादव ने ये बनवाया, ठीक है, उन्होंने काम करवाया, ठीक है, लेकिन लेकिन आपको नहीं लगता कि वो भी तो उनको वोट क्यों नहीं दिए फिर इस बारी, वो क्यों Yogi आदित्यनाथ आए?
काम किया है, काम किया उन्होंने। अब मैडम एक आदमी के देने से थोड़ी वो जीत जाएंगे, ये तो सबके दिल में आना चाहिए।
तो क्या लोगों को नहीं लगा होगा ना कि उन्होंने काम किए?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, कहीं ना कहीं पे कुछ लोग हैं जो बहके हुए हैं, वो एक प्लेटफार्म पे लाने के हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि अखिलेश भाई आएँ और
देखिए उनके टाइम पे भी दंगे हुए थे, मुजफ्फरनगर के दंगे उनके वक्त में हुए थे
जी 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 ये उनका उस वक्त जब दंगा हुआ तो उनको एक्शन लेना चाहिए था अखिलेश।
और वो सैफई में व्यस्त थे, सलमान खान डांस कर रहे थे, ये सारी वीडियो सामने है।
हाँ सामने है और सारे लोग समझदार हैं, सब समझते हैं कि क्या है दिन, क्या है रात, क्या है, वो सभी लोग जानते हैं। और महंगाई कहाँ चली गई, अभी किसान देखिए न जाने कितने लोग मर गए, किसान के मांग अब
किसान का मुद्दा अखिलेश यादव के वक्त भी हुआ था, ये आप जानते हैं?
जी जी जानते हैं।
तो किस आधार पे वोट देते हैं? मैं मानती हूँ देखिए महंगाई बढ़ गई है, मैं बिल्कुल मानती हूँ कि बेरोजगारी बहुत ज़्यादा हो गई है, लेकिन आधार क्या होता है आपका?
आधार ये होता है कि एक नौजवान है, एक नौजवान जिस्म के अंदर जो खून होता है, तो नौजवानों के लिए सोचें, पढ़ाई लिखाई जो बच्चे करके आज हमारे जो मुल्क के बच्चे हैं वे भटक रहे हैं कहीं ना कहीं जाके, के फांसी लगाने के नौबत आ गई है, लोग गुमती में कूद जाते हैं, तो कहीं ना कहीं पे ये चीज़ें हैं। तो हम चाहते हैं ये चीज़ें ना हो के या हिंदू हो या मुसलमान हो, सबके मिलना चाहिए, हक सबका बराबर है। हिंदुस्तान का ये भाईचारगी जो है बना रहे, बिगाड़ने के कोशिश जो ये करते हैं ये बिगड़ बिगड़ बिगड़ेगा नहीं, क्योंकि बिगाड़ने से बिगड़ेगा नहीं। और जहाँ तक उम्मीद है कि ये बने रहेगा, इंशाअल्लाह बना रहेगा।
सर आपको क्या लगता है कि जो नेता हैं वही ये बिगाड़ते हैं जो लोगों में भड़काऊ बातें, सांप्रदायिक दंगे, ये नेता ही कराते हैं, लोगों में भी कुछ ऐसी सोच है, आपको क्या लगता है?
नहीं देखिए, नेता तो सिर्फ जो है वो अपना एक शगुफा छोड़ देते हैं छोटा सा, वो उसको लेकर के अवाम भी जो है पागल हो जाती है। कुछ अवाम है हमारे मुसलमान में भी है और हिंदू में भी है जो ये सब चीज़ को पसंद करती है। बाकी हमारे ख्याल से पचहत्तर परसेंट हिंदू या muslim ये नहीं चाहती है कि जो हमारे आपस में जो है भाईचारगी ख़त्म हो या हमारे में लड़ाई हो, दंगे हों, फसाद हों, हमारे बच्चे मारे जाए, नहीं चाहते हैं। और हमारे मौलाना साहब ने अभी जो कहा, उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, सही कहा कि हम लोगों में भाईचारगी चाहिए।
देखिए ये तो कोई भी नहीं, भाईचारगी चाहिए, भाईचारगी चाहिए। और यहाँ पर देखिए जो लोग अभी हमारे साथ मौजूद थे थोड़े से अलग हो चुके हैं क्योंकि हम उनसे बात कर रहे थे। सर वापस मैं आप ही के पास आ गई, जो सवाल मैं सर से अभी लेना चाह रही थी, देखिए अखिलेश यादव, आपको भी पता है हर पार्टी यहाँ पे अपनी धर्म जाति पे लड़ती है।
जी जी।
देखिए अखिलेश यादव यादव के वोट के लिए, अगर आप कहें Yogi जी तो हिंदुओं के लिए, और जो बीएसपी मतलब मायावती दलितों के लिए, अब आपकी पार्टी से उसी दिन उसी आ रही है कह के कि हम मुस्लिमों के लिए।
जी। जी। जी।
देखिए धर्म जाति की राजनीति में ये बताना चाहती हूँ कि हर एक पार्टी करती है, लेकिन विकास की अगर बात करें, आपने कहा जैसे मुझे सर ने बताया ये टीला जो है वो अखिलेश यादव ने बनवाया, लेकिन बेरोजगारी की बात करें, जो अहम मुद्दे हैं, जो मूलभूत सुविधाएं हैं, क्या वो अखिलेश यादव ने प्रदान करी?
जी जी। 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 जी जी। ये एक ऐसी पार्टी है, समाजवादी पार्टी, जो सामने आई है और ये हमेशा जो है ज़ात पात को लेके नहीं और किसी धर्म को लेके नहीं, बल्कि ये प्यार को लेकर आई है, इंसानियत को लेकर आई है। गरीबों को रोज़ी देना, गरीबों को रोज़गार देना, और इस पार्टी के अंदर सबसे बड़ी चीज़ है कि किसी फ़िरक़े को लेके नहीं चलती है।
सर दोबारा क्यों नहीं आई?
दोबारा नहीं आई उसकी वजह यह है कि भाई सबसे बड़ी बात है कि हमारे Yogi जी आ गए बीच में, हमारे मोदी जी आ गए, इन लोगों ने ऐसे काम किए हैं जो जिससे बहुत नुकसान हो रहा है आज। हिंदुस्तान बहुत पीछे हो चुका है।
कैसे नुकसान?
फ़िरक़े परस्ती में लोगों को बंटवारा कर दिया। हाँ और
सर लेकिन उन्होंने कहीं ना कहीं बरसों पुराने मुद्दे भी खत्म कर दिया। अब उनके पास भी ऐसे कोई मुद्दे नहीं है जिनको वो उठा सकें, जैसे कि राम मंदिर पे वो बात करते थे लेकिन अब वो मुद्दा खत्म हो चुका है।
जी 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 जी। कुल मिला के हम ये चाहते हैं कि मुसलमान को जो भी पार्टी मुसलमान का साथ देगी, मैं उस पार्टी को वोट देने के लिए तैयार हूँ। जो मुसलमानों के साथ कांधे पे कांधे हाथ रख के चले।
आपको नहीं लगता पूरे जो सबको साथ लेके चले, हर एक इंसान को ना, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई, हमारा देश सेकुलर है, तो जो सबको साथ लेकर चले वो सरकार आपको नहीं लगता आनी चाहिए?
जी जी। नहीं, कुछ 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 पार्टियाँ ऐसी हैं जो मुसलमानों से बहुत दरकिनार है, मुसलमानों को नहीं चाहते, जैसे BJP वाले हैं। ये मुसलमान, मुसलमानों के लिए कट्टर दुश्मन बन के आए हैं और मुसलमानों के साथ बहुत बुरा व्यवहार इनका हो रहा है, इसलिए इस पार्टी को ख़त्म ही हो जाना बेहतर है।
तो लोगों को क्यों नहीं समझ आ रही है बात? क्योंकि देखिए हमारा देश सेकुलर है।
जी, असल असल में उसकी वजह यह है कि उनके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जो उन्होंने लोगों को बरगला के रखा है और दिलों पे वो वार कर चुके हैं, सबके दिलों पे बैठे हुए हैं, जिसकी वजह से हर आदमी डर चुका है, क्योंकि वो एक तरीके से लोगों के अंदर दहशत फैलाए हुए हैं वो, जिसकी वजह से आदमी खुल कर के सामने नहीं आ रहा है।
कि आप भी डरे हुए हैं?
नहीं, मैं तो नहीं डरा हूँ, मैं तो सिर्फ ईश्वर अल्लाह से डरता हूँ अपने, लेकिन जो मैं देख रहा हूँ नज़रिया और जो माहौल देख रहा हूँ, जो समाज के अंदर वो होनी चाहिए, वो सब चीज़ें नहीं है। इस सरकार से, इस गवर्नमेंट से बहुत नुकसान पहुँच रहा है लोगों को,
हम्म, नुकसान पहुंच
नुकसान पहुँच रहा है। और मैं ये चाहता हूँ कि उत्तर प्रदेश का निज़ाम जब भी आगे बढ़ेगा जब समाजवादी पार्टी हमारे और आपके बीच में आएगी।
ठीक, देखिए ये उत्तर हम उत्तर प्रदेश के lucknow में हैं, UP चुनावी यात्रा कर रहे हैं और आप तक लोगों की राय पहुंचा रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के आवाम के दिलों में क्या है, लोग क्या चाहते हैं, किसकी सरकार आए। हर एक पहलू से आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि वोट दें विकास के नाम पर, वोट दें कि क्या बेरोजगारी महंगाई हटी है या नहीं। फिलहाल के लिए अभी के लिए इतना ही, बने रहिए हमारे साथ, धन्यवाद।